हेलो स्टूडेंट्स, मैं doctor Renu Bhutra, lecturer chemistry, Rajesh Pilot government polytechnic college Dausa. आज हम संक्षारण से बचाव के उपाय के बारे में पढ़ेंगे। इससे लास्ट लेक्चर्स में हमने संक्षारण का इंट्रोडक्शन, थ्योरीज ऑफ कोरोजन व फैक्टर्स अफेक्टिंग कोरोजन के बारे में पढ़ा था। क्योंकि संक्षारण एक बहुत हानिकारक प्रक्रिया है, एक अवांछनीय प्रक्रिया है, इसके कारण धातु है वो अपने आप नष्ट होने लग जाती है। तो इसे रोकने के अनेक मेथड है जिनको हमें पहले काम में लेके हम धातु को संक्षारण से बचा सकते हैं। सबसे फर्स्ट है उपयुक्त डिजाइन का चुनाव। जो भी उपकरण वगैरह है उनकी डिजाइन को इस प्रकार का बनाया जाए कि उसमें संक्षारण कम हो सके या संक्षारण से बचाया जा सके। संक्षारण होने के लिए ये है कि हमने पढ़ा था कि यदि धातु की सतह में मिट्टी धूल अगर इकट्ठी हो जाती है तो उसके नीचे संक्षारण चालू हो जाता है, या फिर पानी की बूंद वगैरह से भी संक्षारण हो सकता है। तो उपकरण व उपकरण इस प्रकार के होने चाहिए जिसमें धूल वगैरह इकट्ठी ना हो सके, जमा ना हो सके, पानी की बूंद रख टिक ना सके। तो इसके लिए ऐसा ही जब भी संभव है जबकि उपकरणों की डिजाइन ऐसी हो जिसमें शार्प कॉर्नर्स नहीं हो, फ्लैट सरफेस नहीं हो। शार्प कॉर्नर्स होंगे, नुकीले कॉर्नर्स होंगे तो वहाँ पे उस कॉर्नर्स में मिट्टी वगैरह जाके जमा हो जाती है, इसके कारण वो संक्षारण हो सकता है। इसी प्रकार फ्लैट सतह नहीं होनी चाहिए, जैसे टी शेप की यदि कोई सतह है तो उसके ऊपर पानी वगैरह टिक सकता है, इसके कारण संक्षारण हो सकता है। तो इसलिए L shape, T shape, M shape नहीं होना चाहिए उपकरणों में। कोई भी उपकरण इस प्रकार का होना चाहिए जिसमें जब तक हो सके एक ही धातु के उपयोग से उपकरण को बनाया जा सके, क्योंकि एक से अधिक धातु उपयोग में लेने पर यदि संक्षारण के लायक वातावरण मिलता है तो गैल्वेनिक सेल बन सकता है। तो कोशिश यही करनी चाहिए कि एक से अधिक धातु यूज में नहीं ली जाए, और अब जब कभी ज़रूरी हो कि एक से अधिक धातु काम में अभी आ रही है तो फिर ऐसी धातुएं होनी चाहिए जो कि गैल्वेनिक श्रेणी में पास पास हो। जो भी पेच वगैरह है वो शुद्ध धातुओं के होने चाहिए, और कोशिश ये करनी चाहिए कि हम पेच व बोल्ट के स्थान पर वेल्डिंग का यूज करें। दो अलग-अलग धातुएं यदि काम में ले रहे हैं तो उनके बीच में रबड़ का वॉशर इस्तेमाल करना चाहिए। धातु शुद्ध होनी चाहिए और मिश्र धातुओं का उपयोग करके भी संक्षारण से बचाया जा सकता है। जैसे लोहे का संक्षारण होता है, परंतु जो स्टेनलेस स्टील है जो कि लोहे का मिश्र धातु है उसका संक्षारण नहीं होता है।
सेकंड है, वातावरण में सुधार सुधार करके भी हम संक्षारण से बचा सकते हैं। संक्षारण के कारण होते हैं नमी है, अम्लीय माध्यम है, ऑक्सीजन की सांद्रता में अंतर। तो इन तीनों को हम सुधार के कि वातावरण में नमी नहीं रहे, अम्ल नहीं रहे, उदासीन हो माध्यम, ऑक्सीजन की सांद्रता में अंतर नहीं हो, उसके कारण भी हम संक्षारण से बचा सकते हैं। और इसी के कारण जैसे एक एग्जाम्पल बताया कि जो कूलर वगैरह कोई भी लोहे का आइटम होता है हमेशा स्टैंड पर रखा जाता है। यदि स्टैंड पर नहीं रखा जाएगा तो यदि हम कूलर को ज़मीन पर रख दें तो ज़मीन के नीचे ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाएगी। जो पार्ट कूलर का ज़मीन की सतह पे वहाँ ऑक्सीजन की सांद्रता कम हो जाएगी, उसके चारों तरफ ऑक्सीजन की सांद्रता अधिक होगी। तो ऑक्सीजन की सांद्रता में अंतर होने के कारण कूलर का जो नीचे का पार्ट है वो संक्षारित हो जाता है, उस पर जंग लग जाता है। नेक्स्ट मेथड है कैथोडिक बचाव विधि, जिसे बलिदानी एनोड विधि भी कहा जाता है। इस विधि में क्या होता है कि किसी भी, हमने जो अब तक पढ़ा उसके अनुसार संक्षारण हमेशा एनोड धातु का होता है। यदि दो धातुओं में से जो धातु एनोड बनती है वो संक्षारित होती है। तो इसका क्लियर है, यदि हमको किसी धातु को संक्षारण से बचाना है तो इसके लिए उस धातु को कैसे भी करके कैथोड बना दिया जाए तो उसको संक्षारण से बचाया जा सकता है। तो इसके लिए क्या किया जाता है कि जिस धातु को हमको संक्षारण से बचाना है उसके, उसको, उसके सापेक्ष जो अधिक सक्रिय धातु होती है उससे जोड़ दिया जाता है। और जो अधिक सक्रिय धातु होती है, मतलब जो गैल्वेनिक श्रेणी में ऊपर की जो धातु है, यदि उसमें से किसी धातु के साथ जोड़ दिया जाए तो जब भी संक्षारण होगा उसका होगा जो अधिक सक्रिय धातु है और वह एनोड बनेगी और जिस धातु को हमको बचाना है वो कैथोड बनेगी। तो इस प्रकार अधिक सक्रिय धातु के को से जोड़ के मूल धातु को संक्षारण से बचाया जा सकता है। अब इस विधि को कैथोडिक बचाव विधि कहा जाता है क्योंकि इसमें हमने धातु को संक्षारण से बचाने के लिए उसको कैथोड बनाया, कैथोड बना के धातु को संक्षारण से बचाया है। और इस विधि को बलिदानी एनोड विधि भी कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे एनोड ने अपना बलिदान दिया है, एनोड का एनोड नष्ट हुआ है, तो इसलिए इसे बलिदानी एनोड विधि भी कहा जाता है। इसका एग्जाम्पल है जैसे ज़मीन में लोहे के पाइप वगैरह होते हैं, उनको बचाने के लिए उनके साथ मैग्नीशियम की एक प्लेट जोड़ दी जाती है, क्योंकि लोहे के इसके सामने मैग्नीशियम एनोड बनेगा तो जब भी संक्षारण होगा मैग्नीशियम का संक्षारण होगा और लोहे का पाइप बचा रहेगा, उसका संक्षारण नहीं होगा। नेक्स्ट मेथड है सुरक्षात्मक लेपन, प्रोटेक्टिव कोटिंग। किसी भी धातु को बचाने का सबसे एक अच्छा तरीका है कि उस पर कोई भी कोटिंग कर दी जाए और कोटिंग परत चढ़ा दी जाए।
किसी दूसरी दूसरी मटेरियल का। तो इसके कारण जो अंदर की मेन धातु है वो हमेशा बची रहेगी। कोटिंग कई तरीके से की जाती है, जैसे फर्स्ट धात्विक लेपन किया जा सकता है, किसी धातु का लेपन किया जाए। सेकंड है अधात्विक या सिरेमिक लेपन किया जा सकता है, कार्बनिक लेपन किया जा सकता है। अब इसमें है कि धात्विक लेपन, एक धातु पर दूसरे धातु की परत चढ़ा दी जाती है, इसे हम कहते हैं धात्विक लेपन। अब इसमें एक सबसे सिंपल एग्जाम्पल है धात्विक लेपन का कि आयरन पर जिंक की परत चढ़ाना। जब आयरन पर जिंक की परत चढ़ा दी जाती है तो आयरन क्योंकि मूल धातु है, उसमें परत चढ़ाई गई हमने जिंक की, तो जिंक की परत चारों तरफ चढ़ने से आयरन बच जाता है। और अब यहाँ पे आते हैं कि बाई चांस कभी भी जिंक की परत थोड़ी सी भी टूट गई, स्क्रेच आ गए जिंक की परत में, तो वहाँ पे भी गैल्वेनिक सेल बन जाता है और आयरन और जिंक में से जिंक एनोड बनता है। गैल्वेनिक श्रेणी के आधार पर हम बता सकते हैं कि जिंक एनोड बनता है और आयरन कैथोड बनता है। तो अब यहाँ पे यदि संक्षारण होगा तो भी जिंक का संक्षारण होगा। इस प्रकार आयरन पे जिंक का लेपन करके हमने आयरन को बचा लिया हमेशा के लिए, क्योंकि जब तक जिंक की परत है तब तक भी आयरन बचा रहेगा, और जब जिंक की परत थोड़ी सी टूट भी जाती है तो भी आयरन का संक्षारण नहीं होगा, जिंक का ही संक्षारण होगा। धात्विक लेपन में कई बार ऐसा होता है कि यदि हमने एक दूसरा एग्जाम्पल लेते हैं, आयरन पर टिन का, आयरन पे टिन का लेपन, जिसे हम टिनिंग कहते हैं, और आयरन पे जिंक का लेपन को कहते हैं गैल्वनीकरण। तो आयरन पे जब टिन का लेपन करते हैं तो भी आयरन बचा रहता है जब तक टिन की लेयर सही है, पूरी अच्छी तरह से लेयर बनी हुई है, जब तक आयरन का संक्षारण नहीं होता है। परंतु यदि टिन की लेयर किसी भी कारण टूट जाती है, स्क्रेच आ जाते हैं, तो टिन और आयरन का एक गैल्वेनिक सेल बन जाता है। परंतु यहाँ पे ये होता है कि टिन और आयरन में से आयरन एनोड बनता है और टिन कैथोड बनता है। तो इस प्रकार आयरन और टिन में से आयरन एनोड बनेगा तो आयरन का संक्षारण चालू हो जाएगा, आयरन का संक्षारण होगा और आयरन टिन का संक्षारण नहीं होगा। तो इसका मतलब है कि टिन आयरन को जब तक बचा सकता है जब तक पूरी लेयर अच्छी तरह से है, और जैसे ही लेयर थोड़ी सी टूटी तो आयरन का संक्षारण चालू हो जाएगा। इसीलिए ये कहा जाता है कि galvanization is better than tinning. Tinning के बजाय गैल्वेना गैल्वनीकरण ज़्यादा अच्छा होता है, क्योंकि गैल्वनीकरण में टिन वो आयरन हमेशा बचेगा, तो आयरन का संक्षारण कभी नहीं होगा। परंतु टिनिंग करने पे जैसे टिन की लेयर हल्की सी हटी वो आयरन का संक्षारण चालू हो जाएगा।
सेकंड है अधात्विक या सिरेमिक लेपन। कई अधात्विक पदार्थों का लेपन करके भी धातुओं को संक्षारण से बचाया जा सकता है। थर्ड है कार्बनिक लेपन। धातुओं के ऊपर पेंट वगैरह है, जो रेड ऑक्साइड है जैसे, या जो वार्निश है, पेंट वगैरह करके जो कि कार्बनिक पदार्थ होते हैं उनका लेपन करके धातुओं को संक्षारण से बचाया जा सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.